नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है नाइन्थ APRIL 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। डिस्कशन से पहले हमारा Telegram channel आप ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर आपको यूपीएससी से रिलेटेड सारा मटेरियल मिल जाएगा। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। चलते हैं हमारे पहले आर्टिकल की ओर। पहला हमारा आर्टिकल है एआई सेफ्टी से संबंधित है। क्यों न्यूज़ में यूके और यूएस के मध्य एक एग्रीमेंट हुआ है। ये एग्रीमेंट एआई सुरक्षा से संबंधित है, इसलिए न्यूज़ में क्या हुआ है, यूके यानी इंग्लैंड और यूएस मतलब अमेरिका, इन दोनों के मध्य एक समझौता हुआ है। किससे संबंधित है ये समझौता? ये समझौता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता से संबंधित ये समझौता हुआ है। क्या होगा इस समझौते में? इस समझौते में दोनों देशों का कहना है कि अभी एआई का है वो एडवांसमेंट हो रहा है, एआई का एडवांसमेंट हो रहा है तो इसलिए एआई की सेफ्टी भी जरूरी है। बिना एआई सेफ्टी से इसमें नुकसान बहुत ज़्यादा, आपने देखा होगा कि कई बार डीप फेक की न्यूज़ आती है, किसी की फेक न्यूज़ बना दी जाती है, और भी कहीं एआई से संबंधित अभी चैलेंज देखने को मिल रहा है। तो इन दोनों देशों का कहा है, कहना है कि इसमें कुछ सुधार होना चाहिए और इनकी सेफ्टी के लिए कुछ मेजर अपनाए जाने चाहिए। तो इसके लिए इन दोनों के मध्य एक एग्रीमेंट हुआ है। इस एग्रीमेंट में क्या क्या होगा, इसमें दोनों देश है एक दूसरे के मध्य अपने जो पर्सन होंगे, जो भी इस एआई से संबंधित काम कर रहे होंगे पर्सनल, उनको शेयर किया जाएगा। साथ ही साथ में जो डेटा होगा उसको शेयर किया जाएगा, जो तकनीकी होगी वो शेयर की जाएगी। तो ये सारी चीज़ें शेयर की जाएगी इस पूरे एग्रीमेंट के तहत। ये पूरा जो इतना लिखा है उसका मतलब सिंपल सा यही है कि दोनों के मध्य समझौता हुआ है, दोनों के मध्य जो पर्सन हो उनको शेयर किया जाएगा, ट्रेनिंग से शेयर की जाएगी, टेक्नोलॉजी है उनको शेयर किया जाएगा, ये सारी चीज़ें की जाएगी इन दोनों के मध्य इस एग्रीमेंट के बारे में। तो ये एग्रीमेंट के बारे में इतना ही था, आपको एग्रीमेंट के बारे में इतना पता होना चाहिए। यूके और यूएस के मध्य एग्रीमेंट हुआ। मेंस में अगर क्वेश्चन कहीं पूछ लिया जाए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खतरा बनता जा रहा है, उसके लिए क्या किया जा सकता है, तो जैसे जैसे यूके एग्जाम्पल दे सकते हो, यूके और यूएस के मध्य इस प्रकार के एग्रीमेंट हुए, तो ऐसे एग्रीमेंट और देशों को भी करने चाहिए, और देशों को भी आगे आना चाहिए। तो ये, ये था इससे संबंधित। अब ये है ना, एक बेलेचली डिक्लेरेशन हुआ था कुछ टाइम पहले, हमने डिस्कस भी किया था, बेलेचली डिक्लेरेशन हुआ था। उसमें क्या हुआ था, उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसकी सेफ्टी से संबंधित वो डिक्लेरेशन था, तो वो ये उसके तर्ज पे हुआ था। तो एक बार उसको भी देख लेते हैं बेलेचली डिक्लेरेशन क्या था, ठीक है। अब बेलेचली डिक्लेरेशन या बेलेचली घोषणा के बारे में बात करें, ये किन किन देशों के मध्य हुई थी? ये 28 देशों के मध्य हुई थी। कौन कौन से देश थे? जैसे इसमें इंडिया शामिल है, चाइना शामिल है, यूके है, यूएस है, और भी कई सारे देश शामिल है। तो टोटल 28 देश इसमें शामिल थे। क्या इसका उद्देश्य था, क्यों इसे लाया गया था? इसका मुख्य उद्देश्य यही था, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता है उसकी सुरक्षा इंश्योर करना, उसकी सेफ्टी पे ध्यान दिए देना। इसे कहाँ ये आयोजित हुआ था? ये हुआ था यूके का एक शहर है, वहाँ पर एक पार्क है बेलेचली पार्क, वहाँ पर ये आयोजित हुआ था, ठीक है। इसलिए इसका नाम भी बेलेचली घोषणा दिया गया है। और यही सारी चीज़ें की जाएगी, एआई की सेफ्टी को इंश्योर किया जाएगा, इसे बढ़ावा दिया जाएगा, तो ये सारी चीज़ें इसमें किया जाएगा बेलेचली घोषणा में, ठीक है जी। ये हमारा आर्टिकल था बेलेचली घोषणा से संबंधित। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो रिंग ऑफ फायर के बारे में। ताइवान में अभी अर्थक्वेक देखने को मिला था, जिसमें कई सारे लोगों की जान भी गई थी।
तो अब ये अर्थक्वेक है ना, ये रिंग ऑफ फायर के कारण आया था। तो हम ताइवान में जो अर्थक्वेक है उसके बारे में देखेंगे और रिंग ऑफ फायर के बारे में भी देखेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं ताइवान में जो अर्थक्वेक आया उसके बारे में। ताइवान में सबसे पहले अर्थक्वेक क्यों आया था? ताइवान है ना, वो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर का पार्ट है। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के बारे में बाद में देखें, पहले बात कर लेते। ये जो है ना, यहाँ पर कुछ प्लेटें टकराई थी। कौन कौन सी? यहाँ पर एक फिलीपींस की प्लेट, ये यहाँ पर ताइवान है, ठीक है। तो यहाँ पर एक तो फिलीपींस की प्लेट है, वो टकराई। कौन सी प्लेट से टकराई ये प्लेट? फिलीपींस की प्लेट टकराई थी, यूरेशियन प्लेट है उससे टकराई, जिसके कारण ताइवान में अभी अर्थक्वेक देखने को मिला था। तो अब ये रीजन है ना, इसे रिंग ऑफ फायर कहा जाता है। रिंग ऑफ फायर से संबंधित यूपीएससी मेंस में क्वेश्चन पूछ चुकी है ऑलरेडी, पाँच नंबर का क्वेश्चन था, तो आप ध्यान रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। रिंग ऑफ फायर के बारे में बात करें तो ये इसे सरकम पैसिफिक बेल्ट भी कहा, और यूपीएससी ने ना पूछा भी यही था, सरकम पैसिफिक बेल्ट क्या है, इससे संबंधित क्वेश्चन मेंस में पूछा था। तो रिंग ऑफ फायर को सरकम पैसिफिक बेल्ट भी कहा जाता है, ठीक है। ये हॉर्स के शू के समान शेप है इसका, हॉर्स का जो पैर होता है उसके समान इसका शेप है, ये देखो, ठीक है। तो दूसरा पॉइंट ये लिख सकते हो, इसका शेप है वो हॉर्स के शू समान इसका शेप है। तीसरा पॉइंट, चालीस हजार किलोमीटर में ये एरिया फैला हुआ है, चालीस हजार किलोमीटर का एरिया ये कवर करता है। चौथा पॉइंट, इसमें कम से कम पंद्रह देश आते हैं, मोर देन पंद्रह देश आते हैं, ठीक है। कौन कौन सी? यूके इसका पार्ट है, पार्ट मीन्स यूके में भी इसका प्रभाव देखने को मिलता है, साथ ही साथ में ऑस्ट्रेलिया में इसका प्रभाव देखने को मिलता है, इंडोनेशिया में इसका प्रभाव देखने को मिलता है। तो ऐसे पंद्रह देश इसमें देखने को मिलते हैं। यहाँ पर कई सारी एक्टिविटीज एक साथ देखने को मिलती है, जैसे कि जैसे कि यहाँ पर सबडक्शन होता है, कई सारी प्लेट सबडक्शन होता है, यहाँ पर कन्वर्जन होता है, यहाँ पर डाइवर्जन होता है, यहाँ पर ट्रांसमिशन होता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती है। अब हम बात कर लेते हैं, ये सारी चीज़ें होगी ना तो कुछ चीज़ें भी इसका असर भी देखने को मिला, जैसे यहाँ पर वोल्केनो देखने को मिलता है, ठीक है, यहाँ पर अर्थक्वेक देखने को मिलता है, यहाँ पर कई सारे ट्रेंचेस भी देखने को मिलती है। अब एक बार इन सब के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अर्थक्वेक क्यों देखने को मिलती है? अर्थक्वेक इसलिए देखने को मिलती है, कई सारी प्लेटें आपस में टकराती है, ठीक है, ये दोनों प्लेटें आपस में टकराई तो इस ये दोनों प्लेटें टकराई कि इसका असर तो आसपास की प्लेटों में देख, देखने को मिलेगा ही ना। इसके लिए ये जो आसपास की प्लेटें होती हैं वहाँ पर अर्थक्वेक देखने को मिलता है। कई सारी प्लेटें आपस में टकराती है, दूर जाती है। कौन कौन सी प्लेटें यहाँ पर, ये देख लो, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, यहाँ पर कोसोस प्लेट है, नाजका प्लेट है, पैसिफिक प्लेट है। ये सारी जो प्लेटें आपस में टकराएगी तो इसका असर दूसरे प्लेटों को देखने को मिलेगा, इसलिए यहाँ पर अर्थक्वेक भी देखने को मिलता है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर वोल्केनो क्यों देखने को मिलता है, ज्वालामुखी क्यों देखने को मिलती है। ज्वालामुखी के बारे में बात करें तो यहाँ पर है कन्वर्जन पॉइंट, यानी अभिसरण। अभिसरण क्या होता है, कन्वर्जन क्या होता है, दो प्लेटें, एक प्लेट इधर से आई, एक प्लेट इधर से आई, माना कि ये प्लेट है ना वो भारी प्लेट है, अब भारी प्लेट है नीचे दब जाएगी, भारी चीज़ें नीचे जाती तो ये भारी प्लेट नीचे दब जाएगी, यानी सबडक्शन हो जाएगा। पहले दोनों टकराई, इसे कहा जाता है अभिसरण। अभिसरण पॉइंट पॉइंट यानी दोनों प्लेटों का टकराना। फिर भारी प्लेट नीचे दब जाएगी, जिसे कहा जाता है सबडक्शन, यानी कि नीचे दबना, ठीक है, सबडक्ट हो जाना। अब नीचे दबेगी तो यहाँ पर पिघल जाएगी, क्योंकि ये जो एरिया होता है ना गर्म होता है, काफ़ी गर्म होता है, ये चीज़ पिघलेगी, पिघलेगी तो ऊपर आएगी, जो चीज़ें पिघली हुई ऊपर आएगी, ऊपर आएगी लावा। अब ये लावा के फॉर्म में ऊपर आएगी तो यहाँ पर आएगा वॉल्केनो, ठीक है, तो यहाँ वॉल्केनो देखने को मिलता है। इसकी एक प्लेट नीचे दब गई, पिघल गई, ऊपर आई तो लावा के फॉर्म में यहाँ पर वॉल्केनो देखने को मिल गया। अब यहाँ पर ट्रेंच भी यानी कि गर्त भी देखने को मिला। ट्रेंच क्यों? क्योंकि प्लेट नीचे दब रही है तो यहाँ पर ट्रेंच बन जाएगी। तो ये ये जो एरिया यहाँ पर कई सारी ट्रेंच भी देखने को मिलती है। पहले हमने देखा यहाँ पर अर्थक्वेक आता है because की कई सारी प्लेटें आपस में टकराती है तो इसलिए अर्थक्वेक देखने को मिलता है। फिर हमने देखा अभिसरण पॉइंट यानी कंजर्वेशन होता है, कई पॉइंट आपस में मिलते हैं, कंजर्व होती है, इसलिए यहाँ पर वॉल्केनो देखने को मिलता है। यहाँ पर ट्रेंच देखने को क्यों मिलती है? क्योंकि वहीं सबडक्शन होता है यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर ट्रेंच भी देखने को मिलती है। तो कई सारे ट्रेंच है यहाँ पे। ये ट्रेंचों के कुछ नाम आप याद रखना, अगर क्वेश्चन पूछ ले तो आप इस ट्रेंच को एग्जाम्पल दे सकते हो। जैसे कि ये देख लो, टोंगा ट्रेंच है, मेरियाना ट्रेंच है, तो यहाँ पर कहीं और सारी ट्रेंच भी देखने को मिलती है। तो ये पूरा हमने देख लिया इसके बारे में, ये पूरा आर्टिकल में यही दे रखा था। पहले तो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के बारे में बात करी थी, क्यों बनता है, ये हॉर्स के शू समान है, चालीस हज़ार किलोमीटर का एरिया फैला हुआ है, पंद्रह देश शामिल है, कई सारी प्लेटें हैं, कोकोस है, नाजका है, ये सारी प्लेटें यहाँ पे देखने को मिल जाती है, ट्रेंचेस देखने को मिल जाती है, यहाँ पे अर्थक्वेक देखने को मिल जाता है। अर्थक्वेक क्यों देखता है? क्योंकि कई सारी प्लेटें आपस में टकराती है, इसलिए अर्थक्वेक देखने को मिल जाती है। प्लेट टेक्टोनिक आपने पढ़ा भी होगा प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के बारे में, इसमें क्या होता है, प्लेटें आपस में टकराती है, नीचे दब जाती है तो वहाँ पर वॉल्केनो देखने को मिल जाती है, आपस में टकरा जाती है तो अर्थक्वेक देखने को मिल जाती है, जिसे ये सबडक्शन कहा जाता है। सबडक्शन नीचे दब जाती है उसे सबडक्शन कहा जाता है। फिर हमने देखा अभिसरण पॉइंट क्या होता है, आपस में मिलना उसे अभिसरण कहा जाता है। ये दूर जाना, ठीक है, इसे ही कहा जाता है, एक दूर हो जाना डाइवर्जन कहा जाता है। एक पास में आ रही है, ठीक है, एक दूर जा रही है, दूर जा रही है उसे डाइवर्जन कहा जाता है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल था, ये ताइवान में भूकंप आया उससे संबंधित और रिंग ऑफ फायर से संबंधित था। चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो यूथनेसिया यानी इच्छा मृत्यु से संबंधित है। क्यों न्यूज़ में, न्यूज़ हमारे लिए महत्वपूर्ण है नहीं, बस देख लेना। डच में एक महिला थी, उसको यूथनेसिया भी दिया गया, इसलिए न्यूज़ में। अब हम बात करते हैं यूथनेसिया यानी इच्छा मृत्यु के बारे में। इच्छा मृत्यु होती ना, इसकी परिभाषा क्या है, यूपीएससी इस पर क्वेश्चन पूछ सकती है। ये काफ़ी पहले भी न्यूज़ में था, अब वापस न्यूज़ में भी आ रहा है। तो यूथनेसिया यानी इच्छा मृत्यु, कोई व्यक्ति स्वयं अपनी इच्छा से मृत्यु पाना चाहता है, कोई व्यक्ति अपनी स्वयं इच्छा से मृत्यु पाना चाहता है जिससे वो दूसरों के सहारे से मृत्यु लेता है, उसे इच्छा मृत्यु कहा जाता है। ठीक है जी। अब इच्छा मृत्यु तो हमने देख लिया, ये चार प्रकार की होती है, फोर टाइप होते हैं, चार प्रकार। कौन कौन से चार प्रकार? एक एक्टिव यूथनेसिया यानी सक्रिय इच्छा मृत्यु, दूसरा पैसिव यूथनेसिया यानी असक्रिय, मतलब एक तो होता है सक्रिय जो खुद की इच्छा से ले रहे हो, दूसरा पैसिव यानी असक्रिय, तीसरा होता है ऐच्छिक यानी कि अपनी खुद की मर्जी से, ठीक है, वॉलंटरीली, तो चौथा होता है वो अनैच्छिक यानी इनवॉलंटरी, अपनी मर्जी के बिना। ये चार प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम सक्रिय इच्छा मृत्यु यानी कि एक्टिव यूथनेसिया के बारे में। एक्टिव यूथनेसिया के बारे में बात करें तो इसमें क्या होता है, कोई व्यक्ति है उसको बाहर से किसी फोर्स के द्वारा, किसी इंजेक्शन के द्वारा मृत्यु दी जाती है। इसकी इच्छा तो है, व्यक्ति की इच्छा है भाई मेरे को मरना है, बट ये जो है ना वो बाहर के किसी फोर्स के द्वारा मरना चाहता है। मरना तो चाहता है बट बाहर की किसी फोर्स यानी इंजेक्शन दे दिया जाता है, कोई मेडिसिन दी जाती है जिसके कारण किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है, उसे एक्टिव यूथनेसिया कहा जाता है। फिर है पैसिव यूथनेसिया। इसमें क्या होता है, इसमें कोई व्यक्ति उसकी दवाई चल रही है लगातार, कोई दवाई पे जी रही है, ठीक है, नलिया वगैरह चढ़ाई हुई, अब ये जो दवाई है ना ये हटा दी जाएगी तो ये मर जाएगा, तो उसे कहा जाता है पैसिव यूथनेसिया यानी कि असक्रिय इच्छा मृत्यु। इसमें क्या होता है, व्यक्ति की जो दवाई वगैरह चल रही होती है उसे हटा दिया जाता है, जो मेडिसिन पे जी रहा है वो बंद कर दो तो ये मर जाएगा, इसे पैसिव पैसिव यूथनेसिया कहा जाता है। फिर तीसरा होता है वॉलेंट्री, खुद की मृत्यु से, खुद की इच्छा से मरना, और इनवॉलेंट्री, खुद की मृत्यु से नहीं मरना, बाहर की किसी कोज के कारण मरना, ये इनवॉलेंट्री हो गया। अब भारत में इसके संबंधित बात करें तो भारत में इससे संबंधित सुप्रीम कोर्ट दो बार जजमेंट दे चुका है। एक बार 2011 की जजमेंट थी, फिर 2018 में दो बार इसके संबंधित जजमेंट आ गई, तो उसके बारे में भी देख लेते थे। भारत में दो हज़ार जो ग्यारह का जजमेंट था ये था अरुणाचंद्र, ठीक है, शानबाग वर्सेज भारत संघ, union of India, Arunachal Rambagh versus union of India 2011 का केस था। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भारत में है ना पैसिव यूथनेसिया है वो लीगल है। पैसिव मतलब खुद की इच्छा से मरना, बट अगर वो दवाइयों पे जी रहा है तो दवाई हटा दी जाए तो वो मर जाए, वो लीगल है। ये अगर विशेष केस में कोई एक्सेप्शनल केस हो उसमें ही बाई माना जाएगा। किसी विशेष परिस्थितियों में ऐसी परिस्थिति आ गई जहां पर उस व्यक्ति को बचाया नहीं जा सकता, वहां पर पैसिव यूथनेसिया उसे लागू कर दिया गया, मतलब वैलिड कर दिया गया विशेष परिस्थितियों में। दूसरा केस था वो 2018 का था। 2018 का जो था कॉमन कोज वर्सेस भारत संघ, ठीक है, ये केस था। इसमें 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि विशेष परिस्थितियों में पैसिव यूथनेसिया दिया जा सकता है, बट साथ में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइन भी जारी करी, कुछ इसे निर्देशित करने के लिए, विनियमित करने के लिए कुछ दिशा निर्देश भी जारी किया। ये दिशा निर्देश क्या था? सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने लिविंग विल की बात करी। लिविंग विल क्या होता है? सुप्रीम कोर्ट ने कहा अगर कोई व्यक्ति है उसको लगता है कि मैं है ना अगर मेरे को एडमिट कर दिया गया या इन फ्यूचर में मैं ऐसी परिस्थिति में आ गया तो मेरे बचने के चांसेस नहीं होगी, तो पहले से मैं मेरी विल लिख देता हूँ कि मेरी अगर ऐसी परिस्थिति में आ जाता हूँ, जैसे कि कोई व्यक्ति है वो कोमा में चला गया, तो अब वो बोल नहीं सकता है, वो बता नहीं सकता कि मेरे साथ क्या होना चाहिए, तो उस परिस्थिति में उस व्यक्ति को मरना है या नहीं मरना वो पहले से अपने लिविंग विल लिख के जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा एक लीगल डॉक्यूमेंट होना चाहिए जो लिविंग विल के हो, उसमें वो व्यक्ति पहले से बता दिया जाए, तो वो लिविंग विल का एक डॉक्यूमेंट होना चाहिए। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने एक बात करी थी 2023 में एक अपने जजमेंट में आर्टिकल 21 का हवाला देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा हर व्यक्ति के पास में जीवन जीने का अधिकार है, ये जीवन जीने का अधिकार है, गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार है। इसमें व्यक्ति है वो अपने हिसाब से जिएगा, अगर उसको लगता है कि मुझे है ना मेरा जीवन अब मैं गरिमापूर्ण नहीं जी सकता हूँ, तो उसे पैसिव यूथनेसिया दिया जा सकता है। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं आत्महत्या और इच्छा मृत्यु। कई लोगों के द्वारा इसे एक ही माना जाता है कि आत्महत्या और इच्छा मृत्यु एक ही है, बट ये एक नहीं है। आत्महत्या क्या होती है, कोई व्यक्ति स्वयं मर रहा है, वो किसी बाहरी जैसे कि एक्सीडेंट करवा ले, उसने खुद को फांसी लगा लिया, इस प्रकार की गतिविधि द्वारा मर रहा है, इसमें किसी दूसरे की हेल्प नहीं ली जा रही है और ये लीगल भी नहीं है। आत्महत्या है वो गैर कानूनी है। अब हम बात करें इच्छा मृत्यु की, ये गैर कानूनी नहीं है क्योंकि इसमें दूसरे व्यक्ति का सहारा लिया जाता है, ये लीगली है, इसमें पूरा लीगल दस्तावेज बना के ये पूरा प्रक्रिया स्टार्ट की जाती है। तो ये आर्टिकल हमारा इच्छा मृत्यु से संबंधित था, हमने पूरा इच्छा मृत्यु को देख लिया है, मेंस के पर्सपेक्टिव से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है हमारा श्रिम्प्स हैचरीज के बारे में, यानी श्रिम्प्स का मतलब होता है झींगा हैचरीज के बारे में, झींगा मछली होती है उसके बारे में। क्यों न्यूज़ में है, भारत से है ना इसका एक्सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा होता है झींगा मछली का। अब कुछ शिकागो के ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स है, उन्होंने भारत पे केस कर दिया। उनका कहना है कि भारत में जो झींगा मछली है यहाँ पर इसका जो प्रोडक्शन होता है उसमें मानवाधिकारों का उल्लंघन होता है, इसलिए इन्होंने वहाँ पर ये बात कर दी है। भारत ने इसको खारिज कर दिया। भारत का कहना है कि ये जो ह्यूमन राइट ग्रुप्स होते हैं ये बायस्ड होते हैं, ये भारत के एक्सपोर्ट को कम करवाने के लिए इस प्रकार के डिसीजन दे रहे हैं, इस प्रकार की बातें कर रहे हैं, तो भारत ने इसे खारिज कर दिया है। झींगा हैचरी के बारे में बात करें तो ये देखो, ये बात हुई है ना, ये आप कहीं यूज़ भी कर सकते हो इस पॉइंट को। कई बार क्या होता है कि इस प्रकार के जो ह्यूमन राइट ग्रुप्स होते हैं ना वो बायस्ड होते हैं और किसी एक देश को, किसी एक परिस्थिति को दबाने के लिए भी काम कर सकते हैं, तो ये चीज़ आप कहीं यूज़ भी कर सकते हैं पॉइंट में। ठीक है जी। अब हम बात कर लेते हैं झींगा हैचरी, यानी झींगा हैचरी के बारे में बात करें तो ये एक जलीय कृषि यानी कि एक्वाकल्चर का पार्ट है, मतलब एक्वाकल्चर बिजनेस होता है उसका एक पार्ट है। ये समुद्री जल में भी होता है और मीठे पानी में भी देखने को मिलता है। और भारत में बात करें तो भारत में आंध्र प्रदेश का एक जिला है नेल्लोर, आंध्र प्रदेश का नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट है, उसे झींगा जो है ना उसकी राजधानी भी माना जाता है, झींगा के प्रोडक्शन की कैपिटल भी माना जाता है, क्योंकि वहाँ पर झींगा का बहुत ही बड़े मात्रा में प्रोडक्शन देखने को मिलता है। यह आंध्र प्रदेश की कई जो तट होती वहाँ पर देखने को मिलता है। इसके लिए कई सारी प्रयास की जाती है और इसका एक्सपोर्ट बड़े मात्रा में होता है। इसके लिए भारत गवर्नमेंट ने एक, भारत सरकार ने उसने एक एफर्ट भी लिया था, कोई एक पहल भी स्टार्ट की थी। ये देखो पहल का नाम है मैंग्रोव पारिस्थितिक तंत्र सतत एक्वाकल्चर। ये जो प्रयास है, जो पहल है, इसका नाम आप याद रख सकते हो। ये देखो ये नाम है sustainable aquaculture mangrove ecosystem same initiative. ये स्टार्ट किया गया था भारत सरकार के द्वारा। ये कहाँ पर स्टार्ट किया गया था? ये पश्चिम बंगाल में स्टार्ट किया गया था। इसमें क्या होता, इसमें तीस हेक्टर में, जो पश्चिम बंगाल का तीस हेक्टर एरिया है, वहाँ पर ये जो श्रीम हैचरीज है यानी झींगा कल्चर है, उसे प्रमोट किया जाए और उसकी खेती है, इसके प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के लिए ये पहल स्टार्ट की गई थी। दो हज़ार उन्नीस में ये स्टार्ट की गई थी और काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट भी देखने को मिलता है। साथ ही साथ में भारत सरकार के द्वारा एक अथॉरिटी भी बनाई गई थी। इस अथॉरिटी का नाम था मपेडा, ठीक है। इस अथॉरिटी का नाम भी याद रखना, मपेडा। मपेडा क्या है? मपेडा एक स्टेचरी बॉडी है। मपेडा की फुल फॉर्म क्या है? Marine production export development authority, MAPEDA. Hindi medium देख लो। मरीन का होता है जलीय समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण, ये इसका नाम है। इसकी स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन सेवेंटी टू का मपेडा एक्ट है, उसके तहत इसकी स्थापना हुई थी, एक्ट के थ्रू हुई थी। इसका मतलब ये एक वैधानिक निकाय है, क्योंकि इसकी स्थापना है एक अधिनियम के द्वारा हुई थी। इसका मतलब ये वैधानिक यानी स्टेचरी बॉडी है। कौन सी मंत्रालय के अंतर्गत आती है? ये मंत्रालय के आती है कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है मपेडा। ये चीज़ भी याद रखना, मपेडा है कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है। क्या काम करती है, फोकस क्या है? जो बाजार होता है, जो मरीन इकोसिस्टम, उसका बाजार, उसको बढ़ावा देना, इसको प्रमोट करने का काम करना, अनुसंधान को बढ़ाना, इसकी क्वालिटी को बढ़ाना, ये सारी चीज़ें वो बढ़ाने का काम करती है मपेडा, ठीक है। ये हमने झींगा हैचरी के बारे में देख लिया, मपेडा के बारे में देख लिया, एक पहल जो स्टार्ट की गई थी उसके बारे में देख लिया। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो जकारियापुरा एक गुजरात का विलेज, उसके बारे में। क्यों न्यूज़ में ये जकारियापुरा विलेज कहाँ है, इसकी लोकेशन याद रखना। ये विलेज है गुजरात का एक डिस्ट्रिक्ट है आनंद, वहाँ पर है। क्या किया गया है यहाँ पर? यहाँ पर बायोगैस होती है ना, उससे प्रमोट करके पूरा गांव का जो एनर्जी सिक्योरिटी उसे इंश्योर किया गया, इसलिए न्यूज़ में। ऐसी जो न्यूज़ होती है ना, उसको आप एज ए एग्जाम्पल यूज़ कर सकते हो मेंस में कहीं लिखते टाइम कि इस प्रकार भी एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं, इसको और भी बड़े मात्रा में प्रमोट किया जा सकता है। तो ये जलवायु स्मार्ट मॉडल का मतलब जलवायु का स्मार्ट मॉडल बन गया ये गांव, इसे और भी गांव सीख सकते हैं। अब इसके बारे में बात करिए, यहाँ पर क्या किया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर बायोगैस बनाई जाएगी। बायोगैस कैसे होती है? जो हमारा डंग होता है, जैसे काऊ होते हैं ना, काऊ का डंग होता है, भैंस का डंग होता है, जो गोबर होता है, उस गोबर को एक गड्ढे में डाला जाता है। काफ़ी टाइम तक ये गड्ढे में रहेगा, यहाँ पर ऑक्सीजन की एब्सेंस होगी, ऑक्सीजन नहीं होगा। ये इस प्रकार से जो भी कुछ इसमें जो जीवाणु वगैरह डाले जाते हैं, कीटाणु वगैरह, उससे क्या होता है, ये गोबर है ना, ये गैस में कन्वर्ट हो जाता है। इस गैस को बाहर निकाला जाता है, ठीक है। इसका यूज एनर्जी के रूप में किया जाता है और इसका जो वेस्ट होता है, इसका रूप है वो फर्टिलाइजर में किया जाता है। इसका वेस्ट होता है उसका फर्टिलाइजर में यूज़ किया जाता है और जो गैस है उसका यूज़ किया जाता है कोई भी हमारे जो फूड प्रोडक्ट वगैरह वो बनाने में किया जाता है, चूल्हा जलाने में किया जा सकता है, खाना बनाने में किया जा सकता है, तो इस गैस का भी यूज़ किया जा सकता है। ये चीज़ें हमने देख ली। अब इस गुजरात के गाँव में क्या हुआ था, इसके गुजरात के गाँव में ये जो था ना बायोगैस, इसका बड़ी मात्रा में उपयोग किया गया।
इसे जो मान्यता भी मिल गई थी। इससे क्या होगा, इसके किसानों की आय में भी वृद्धि होगी। फर्टिलाइजर है उसको बाहर से खरीदना पड़ता है तो उसकी भी कमी आएगी। और ये जो फर्टिलाइजर है काफ़ी अच्छा होता है, इसमें कार्बन का जो है ना वो भी एमिशन कम होता है, क्योंकि ये अंदर ही उतना होता है। वैसे काऊ डंग वगैरह में कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा होती है तो वो भी कमी आएगी। अगर इसे बाहर जलाया जाता तो वो भी इसका नुकसान देखने को मिलता है, तो उसमें भी कमी आएगी। तो इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी है, किसानों की आय में भी वृद्धि होगी, तो इसकी वृद्धि बेनिफिट बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगी। और इसे एक ट्रेडमार्क के द्वारा भी नॉमिनेट किया गया, ये एक संस्था है, इसके द्वारा इसे एक ट्रेडमार्क घोषित कर दिया गया। इससे क्या होगा, इससे किसानों के आय में भी वृद्धि होगी। तो एक श्वेत क्रांति की तरह इसे प्रमोट किया जाएगा और किसानों के पास में एक अल्टरनेटिव आ जाएगा कि किसान है वो इसमें भी काम कर सकते हैं और अपने प्रॉफिट को इंश्योर कर सकते हैं, अपनी आय को बढ़ा सकते हैं। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था जकारिया के बारे में। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में। इनकी पुण्यतिथि थी यानी कि डेथ एनिवर्सरी थी 3 अप्रैल को, हर साल सेलिब्रेट की जाती है। इनकी मृत्यु हुई थी 1680 में हुई थी, 3 अप्रैल 1680 में इनकी मृत्यु हुई थी। तो इसको हर साल इस इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था 1630 में, महाराष्ट्र के भोसले फैमिली में हुआ था और इनका नाम भी शिवाजी भोसले था, बचपन में इनका नाम था। इनको क्या क्या कहा जाता है? इनको छत्रपति कहा जाता है, इनको छत्रपति महाराज कहा जा सकता है, धर्मोद्धारक भी कहा जाता है, सककर्ता भी कहा जाता है। तो ये सारे नाम से इनको संबोधित किया जाता है। इनका युद्ध हुआ था बीजापुर के जो आदिल शाही थे उनके साथ इनका युद्ध हुआ था। प्रतापगढ़ की लड़ाई काफ़ी फेमस लड़ाई है, इसमें आदिल शाही की हार हुई थी और छत्रपति शिवाजी महाराजन इनकी जीत हुई थी। तो उसके बाद में इन्होंने मराठा साम्राज्य की स्थापना की थी। मराठा जो आज साम्राज्य था ना वो इनकी इनके द्वारा ही नींव रखी गई थी मराठा साम्राज्य की। इन्होंने कई सारे किले जीते थे, जैसे कि तोरण का किला है, तोरण फोर्ट है वो है, रायगढ़ का किला है, कोंडाना फोर्ट है, ये इस पर मूवी भी बनी थी कोंडाना फोर्ट पे, तानाजी काफ़ी अच्छी मूवी है। तो वो कोंडाना फोर्ट है वो भी छत्रपति शिवाजी महाराज द्वारा जीता गया था और कई किलों का मोर जो मरम्मत है वो भी करवाई गई थी। इनकी जो आर्मी के बारे में बात करें, नेवी के बारे में बात करें तो इन्होंने नौसेना पर काफ़ी फोकस किया था। इनकी नेवल थी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। जो आज की हमारी नेवी है वो भी इनके नाम पर भी रखी गई है, क्योंकि इन्होंने बहुत ही स्ट्रॉन्ग नेवी की शुरुआत की गई थी। ठीक है, कोंकण तट पर इन्होंने बहुत स्ट्रॉन्ग नेवी की शुरुआत की थी ताकि पूरे नेवल जो रूट है उस पर कब्जा किया जा सके। राजस्व प्रशासन में रेवेन्यू के लिए भी इन्होंने काफ़ी सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था, जैसे कि रेवतवारी सिस्टम था उसको इंट्रोड्यूस किया गया था। साथ ही साथ में इन्होंने एक सिस्टम को अपनाया था जिसे काठी प्रणाली कहा जाता है। इसमें जो पूरा जमीन होती है ना उसको एक काठी यानी रोड उसे नापा जाता है और अलग अलग लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। जैसे ये एरिया है उसको ऐसे लाठी से नापा जाएगा, गाँवों में नापा जाता है आज भी। तो ये है ना इनके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। इन्होंने चौथ और सरदेशमुखी को अपनाया था। चौथ में क्या होता है, जो भी मराठा के बाहर का एरिया है उस एरिया को अपनी सेफ्टी के लिए वन बाई फोर्थ रूप है चौथा भाग है वो मराठा जो साम्राज्य है उनको दान देना होगा, मतलब उनको गिफ्ट करना होगा। अपना चौथा जो पार्ट है रेवेन्यू का वो मराठा साम्राज्य को देना पड़ा। सरदेशमुखी क्या होता है, इसमें दस प्रतिशत अतिरिक्त ली हुई होती है। चौथ में वन बाई फोर्थ है सरदेशमुखी, देशमुखी मतलब दस, देश से याद रखना दस।
चौथ में वन बाई फोर्थ और देशमुखी में दस परसेंट देना होगा। इन्होंने सैन्य प्रशासन को भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग किया था। इनके पास में पैदल सेना थी, घुड़सवार था, नौसेना थी, ये भी सारी चीज़ें थी। इनमें जो चर चरवाहे थे ना, जो एग्रीकल्चर वगैरह करते थे, वो मराठा सेना में सैनिक का रूप में निभाते थे। और नौसेना भी देख लिया था। प्रतापगढ़ की लड़ाई के बारे में हमने बात करी थी, जहाँ पर इनकी जीत हुई थी। इनके आठ मंत्री थे, जैसे विदेश मंत्री, सेनापति, सुमन थे, न्यायाधीश है, नौसेना, ये सारे आठ मंत्री भी थे इनके टाइम में। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सिस्टम को इन्होंने अपनाया था। ये हमारा पूरा आर्टिकल हो गया छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में। नाटक के बारे में हमने कल देख ही लिया था। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.